हेलो प्यारे बच्चों, my future doctors. देखिए, हमने पिछली क्लास जो की थी लिविंग वर्ल्ड की, उसमें हमने दो कैरेक्टर्स डिस्कस किए थे। That first was a growth and second was metabolism. अब हम तीसरे कैरेक्टर पर आ जाते हैं, बिल्कुल सीक्वेंस में ये प्रोसेस चल रहा है। The third character is reproduction. और रिप्रोडक्शन के लिए बहुत सारे बच्चे बहुत सारी बातें बताते हैं, है ना, लेकिन हम इसमें एक बहुत छोटी सी चीज़ भूल जाते हैं बच्चों। अगर मैं आपको बताऊं कि रिप्रोडक्शन क्या है या हम उसको कैसे डिफाइन करते हैं, तो व्हेन लोग बोलते हैं व्हेन ए लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये ज़रूरी है बोलना, when a living organism gives rise gives rise to young ones, ठीक है, यंग वंस उसी की काइंड के होंगे। ह्यूमन की फैमिली में ह्यूमन बेबी आएगा, है ना, लायनेस की फैमिली में कब आएगा, बिच की फैमिली में पपी आएगा। तो ये हमें जरूर लिखना है, to young ones of its own kind. अब यहां पर बहुत सारे बच्चे गड़बड़ कर देते हैं, वो क्या बोल देते हैं, when a living organism produces. तो यहां पर हम प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, यहां पर हम प्रोडक्शन की बात नहीं कर रहे हैं बच्चों, यहां पर हम रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, प्रोडक्शन की बात नहीं हो रही है। अब किसी फैक्ट्री में अगर टॉयज बन रहे हैं, किसी फैक्ट्री में बॉटल्स बन रही हैं, किसी फैक्ट्री में कपड़ा बन रहा है, तो वो क्या है, वो है प्रोडक्शन। हम बात कर रहे हैं रिप्रोडक्शन की, है ना, कि सपोज अगर मेरे पास ये स्टाइलस है और इस स्टाइलस में से एक और स्टाइलस निकलना शुरू हो जाए तो हम बोलेंगे ये रिप्रोडक्शन है। लेकिन अगर किसी कंपनी में या फैक्ट्री में ऐसे स्टाइलस बनते चले जा रहे हैं तो it is production. तो ये जो डेफिनेशन अभी है कि जब कोई किसी को बनाए, है ना, when a living organism give rise to young ones of its own kind, ये बात यहां पर पूरी नहीं है। प्रोडक्शन वर्ड तो बिल्कुल यूज ही नहीं करना है। आगे हमें बोलना है from its own body, from its own body. जब तक बॉडी से ना निकले वो प्रोडक्शन रहेगा। और जब आपने ये फ्रेज ऐड कर दिया फ्रॉम इट्स ओन बॉडी, इसमें बहुत सारे बच्चे देखिए एक जगह और गड़बड़ करते हैं। अगर कोई हमसे पूछता है ऑटोट्रॉफ कौन होते हैं, ऑटोट्रॉफ, तो हम बोल देते हैं those who synthesize their own food, जो अपना खाना खुद बनाते हैं। मम्मी भी तो अपना खाना खुद बनाती है, तो वो ऑटोट्रॉफ है। हम वो खाना खा लेते हैं तो हम हेटरोट्रॉफ है? नहीं, ऐसा नहीं है बच्चों। फिर बात वही बोलनी है, those who synthesize. Synthesis का मीनिंग मैंने आपको पिछली क्लास में दिया हुआ है, पुटिंग टुगेदर। तो autotroph, auto means self and troph means nutrition, ये ध्यान रखिएगा, वर्ड मीनिंग हमारे लगातार चल रहे हैं। Auto means self, auto means self and troph means nutrition. इसकी भी बात करेंगे हम सेकंड चैप्टर में, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में। तो हमको बोलना है जब कोई ऑर्गेनिज्म खुद अपना खाना अपनी बॉडी में सिंथेसाइज करे, खुद सिंथेसाइज ना करे, खुद अपनी बॉडी में सिंथेसाइज करे। When an organism synthesizes, हमें यह भी नहीं बोलना है when an organism forms और मैन्युफैक्चर और प्रोड्यूस, नहीं, सिंथेसाइज, पुटिंग टुगेदर। तो जब कोई ऑर्गेनिज्म अपना खाना खुद अपनी बॉडी में सिंथेसाइज करे बच्चों, तब हम उसको बोलते हैं autotroph. When an organism synthesizes its own food within its own body, तब हम उसको बोलते हैं ऑटोट्रॉफ। इसी तरीके से रिप्रोडक्शन क्या हुआ? When a living organism gives rise to young ones of its own kind from its own body, then only you call it as reproduction. बात समझ में आई बच्चों को कि नहीं? चलिए इसको यहां से हटा देते हैं और आगे अब बात करते हैं। हमारी एनसीईआरटी ये बुक बता रही है हमको, क्या बता रही है एनसीईआरटी बुक, कि जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, देखिए यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स, एक सेल वाले, उनके बारे में बताया है कि अगर एक सेल है और डिवाइड हो गई तो बच्चों इससे दो सेल्स बन गई, ठीक है। तो ये हमने क्या देखा, बहुत छोटी सी बात है ये, बच्चों को समझ नहीं आती बुक पढ़ने के बाद। पेज नंबर फोर पर यह बात की गई है हमारी एनसीईआरटी बुक में चैप्टर वन में कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में हम ये बोल रहे हैं रिप्रोडक्शन है, बिल्कुल सही है, हाँ या ना? एक से दो बने, ये रिप्रोडक्शन हुआ कि नहीं? बिल्कुल हुआ। फिर हमारी बुक ये बोल रही है कि ये सेल डिवीजन भी तो हुआ, बिल्कुल ठीक है, ये सेल डिवीजन भी हुआ। और बच्चों तीसरी चीज ये है कि अगर नंबर बढ़ा, अगर नंबर बढ़ा एक से दो, दो से चार, चार से आठ, तो ग्रोथ भी तो हुई भाई। अगर किसी की बॉडी में सेल्स का नंबर बढ़ रहा है तो उसकी ग्रोथ हो रही है। तो आप जरा ये देखिए कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में हमारी बुक यही हमको सिखा रही है बच्चों, NCERT book the best book क्या सिखा रही है कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ये जो वर्ड्स हैं, ये जो कैरेक्टर्स हैं, इनको हम इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं, क्योंकि जो इससे हो रहा है वही इससे हो रहा है, वही इससे हो रहा है, तीनों का मीनिंग एक ही आ रहा है निकल करके, ठीक है ना। बट हायर ऑर्गेनिजम्स में हमने क्या बात की हुई है, ये बात की हुई है, when a living organism give rise to young ones of its own kind from its own body, then it is called reproduction. फिर हमारी बुक ने एक बात और हमको बताई है, if you can, uh, just have a screenshot of this, मैं आगे इसके बताता हूं। यूनिसेलुलर के बाद अब जो सबसे इंपॉर्टेंट बात बुक ने हमसे बोली वो ये बोली कि म्यूल, जिसको हम बोलते हैं खच्चर, ये नेचर में नहीं मिलता बच्चों, ये कैप्टिविटी में ह्यूमन बीइंग्स ने इसको क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू डेवलप किया है। ऊपर वाले ने इतना दिमाग दिया कि उन्होंने डिफरेंट स्पीशीज को क्रॉस किया। म्यूल की जो मदर है, ऐसे याद हो जाता है, म्यूल की जो मदर है वो है मेयर, द फीमेल हॉर्स। इससे याद रहेगा, कभी भी आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि म्यूल में मेल हॉर्स था या मेल डंकी था, फीमेल हॉर्स था या फीमेल डंकी था, इसमें हमें कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो it is a cross of female horse with a male donkey under captivity, means scientist ने एनिमल्स को अपने मैनेजमेंट में रख करके ये क्रॉस हाइब्रिड बनाया हुआ है। तो M for mule, M for mare, and what is mare, सब बच्चे जानते हैं, फीमेल हॉर्स। इससे याद रहेगा, वरना कंफ्यूजन होता है, मेल डंकी था, फीमेल डंकी था, मेल हॉर्स था, फीमेल हॉर्स था, हमें नहीं मालूम। But you won't find mule in nature. एक बहुत अच्छी बात याद आ गई मुझे, आपको बता देता हूं। जब मैं बच्चों से पूछता हूं कि बच्चों व्हाट इज वाइल्ड लाइफ, तो बच्चे बोलते हैं लाइफ इन जंगल। तो मैं बच्चों से पूछता हूं कि वाइल्ड क्या है, बच्चे बोलते हैं सर वाइल्ड माने जंगली, वाइल्ड माने जंगली। अब जरा बच्चों ध्यान तो दीजिए हम क्या बोल रहे हैं यार, ऐसे नहीं चलेगा काम। वाइल्ड जंगली नहीं है, because jungle is a word of English, yes और no? See, jungle is a word of English, so how can a word of English get converted into word of Hindi? Hindi में जंगल नहीं बोलते, वन बोलते हैं, वन। हाँ या ना?
हिंदी में बच्चों बोलते हैं वन, तो जंगल तो वर्ड ही नहीं हुआ। अब कोई ये कहे कि हाँ उर्दू में है, तो फिर हम उससे जंगली कैसे बना लेंगे? यस और नो? एक्चुअली हमको ये समझना है what is the meaning of wild life. Wild नाम आते ही, वाइल्ड लाइफ नाम आते ही बच्चों के सामने जो सबसे पहले इमेज आती है वो कौन सी होती है? राइट, हाँ, लायन, टाइगर, है ना, शेर, चीता, हाथी, ये सब दिखाई देता है। क्या प्लांट वाइल्ड नहीं होते? प्लांट्स भी तो वाइल्ड होते हैं बच्चों। आपके घर के बाहर जो रोड के लेफ्ट और राइट पर ग्रास निकली हुई है, that is also wild. आपके घर की दीवार के पीछे अगर कोई पीपल का पेड़ निकल रहा है दीवार में से, या सदाबहार का पेड़ निकल रहा है, जिसको हम बोलते हैं, you must know that, that is called, yes, याद आ गया आपको, जिसमें छोटे छोटे पिंक कलर के फ्लावर होते हैं, सदाबहार का पेड़, है ना, what it is called, Vinca rosea. और हमारा जो बच्चों चैप्टर नाइन है बायोमोलिक्यूल, उसमें एक टेबल दी हुई है, anti cancer substance drugs, Vinca rosea सदाबहार इतना इंपॉर्टेंट पेड़ है, हम उसे निकाल के फेंक देते हैं, उखाड़ के फेंक देते हैं, इसी से निकलता है। बायोमोलिक्यूल चैप्टर में टेबल में नाम है vincristine, vinblastine, anti cancer substance. और देखिए ये कहां से आ गया नाम, विन, विनका रोजिया, सदाबहार। तो वो वाइल्ड था। वाइल्ड मींस जो नेचर में हो, don't say जंगली। आज के बाद कोई बच्चा नहीं बोलेगा भाई हमारे साथ। In nature, life in nature. बात समझ में आ रही है बच्चों या नहीं? जो नेचुरल हैं, जो अपने आप ग्रो कर रहे हैं, वो होते हैं वाइल्ड। और जो ह्यूमन मैनेजमेंट में ग्रो कर रहे हैं वो डोमेस्टिक या cultivated, animals domestic, cultivated plants. Alright, तो देखिए रिप्रोडक्शन के लिए हमारी एनसीईआरटी बुक में लिखा है कि म्यूल रिप्रोड्यूस नहीं करता, म्यूल एक स्टेराइल हाइब्रिड है, तो ठीक है, बट वो नेचुरल तो नहीं है ना, you don't find it in nature, wild नहीं है वो, वो तो ह्यूमन बीइंग्स ने क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू बनाया है। या एक एग्जाम्पल उन्होंने और दिया, वर्कर बीज, हनी बी की कॉलोनी में वर्कर बीज होती हैं, ये भी रिप्रोडक्शन नहीं करती बच्चों, ठीक है मान लिया, लेकिन ये दुनिया में आई तो रिप्रोडक्शन से हैं। और फिर हमारी बुक ने लिखा है इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स, ठीक है, इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स। तो बच्चों इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स क्या नॉर्मल हैं?
नहीं, कोई भी नॉर्मल ह्यूमन बीइंग ऐसा नहीं है जो रिप्रोड्यूस नहीं करता। हर नॉर्मल ह्यूमन बीइंग रिप्रोड्यूस करता है, but infertile human couples are abnormal and that's why they are treated in infertility clinics. We have a lot of infertility clinics. तो ये नॉर्मल नहीं है, ये रिप्रोडक्शन से आए हैं और ये नेचुरल या नेचर में नहीं मिलता, वाइल्ड में नहीं मिलता। तो इसलिए बोला जाता है कि रिप्रोडक्शन को आप डिफाइनिंग फीचर मत बनाइए। अगर रिप्रोडक्शन को आप लेकर के जाएंगे और इनमें देखेंगे तो नहीं मिलेगा, तो आप कहेंगे ये लिविंग ही नहीं है, इसलिए डिफाइनिंग फीचर में नहीं है। लेकिन एनसीईआरटी ने एक बात बहुत अच्छी लिखी है, उसने लास्ट में लिखा हुआ है no non living being reproduces. What does it mean? इसका मतलब reproduction becomes the exclusive feature of living being. जो मैंने पिछली क्लास में आपको आर दिया था, एक्सक्लूसिव फीचर, वो कौन सा हो गया? That is reproduction, this R. Got it बच्चों? इसके बाद में हम चलते हैं आगे फोर्थ कैरेक्टर पर। चलिए इसको ऊपर कर देते हैं। Fourth character and that is consciousness. And what is consciousness? कोई भी चेंज अगर हमारे सामने आए तो हम उसके लिए रिस्पॉन्स दें, that is consciousness. Response to stimuli. Singular होता है बच्चों इसका stimulus. And what is stimulus? Any change, any change. Suppose हमसे कोई कहता है कि भाई बाहर मत निकलना, बाहर बहुत ठंड है, तो अगर टेम्परेचर वेरी कर रहा है तो हम उसके लिए रिस्पॉन्स देते हैं। गर्मियों में हमें पसीना आता है, जाड़ों में हम शिवर करते हैं, that is response to stimuli, है ना। कोई पिन चुभ जाती है, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, या हम कैंडल पे से हाथ दूर भगा ले, that is response to stimuli. तो किसी भी चीज के लिए सारे living being they all respond to stimuli. So this consciousness is a defining feature, is a defining feature of all living being. इसको आप ऐड करेंगे, but adding to that, adding to that humans, बच्चों ह्यूमंस एंड ऑफ कोर्स हमारे क्लोजेस्ट रिलेटिव चिंपैंजी। ये मत बोलना कि ह्यूमन के एंसेस्टर मंकी थे, नो नॉट एट ऑल। किसी को ये नहीं बोलना है बच्चों, ह्यूमन के एंसेस्टर मंकी नहीं थे, ठीक है ना।
मंकी अलग है, ह्यूमन अलग है। चिंपैंजी हमारे क्लोजेस्ट रिलेटिव हैं, they are not our ancestors, ठीक है ना। तो बात ये हो रही है यहां पर कि इन दोनों में क्या स्पेशल है, and that is self consciousness. यहां पर यह समझ लीजिए बच्चों, what is the difference between consciousness and self consciousness. और इस पर आपको गूगल पर बहुत सारा लिटरेचर मिलेगा, consciousness and self consciousness. Consciousness, what does it mean, क्या है ये? Respond to stimuli. तो सेल्फ कॉन्शियसनेस पर क्या हुआ, हम ये जानते हैं कि हम चीजों के बारे में कैसे सोचते हैं, that is consciousness. हमें पता है कि कौन सी चीज हमारे लिए अच्छी है, कौन सी हमारे लिए बुरी है। क्या है ये? कॉन्शियसनेस, ठीक है। और सेल्फ कॉन्शियसनेस क्या है? बहुत अच्छा एग्जांपल मैं आपको दूंगा इसका। सेल्फ कॉन्शियसनेस का मतलब, कॉन्शियसनेस समझ में आ गया सबको? हम चीजों के बारे में कैसे सोचते हैं, कौन सी चीज फायदा करती है, कौन सी नुकसान करती है, response to stimuli, that is consciousness. Self consciousness का मतलब होता है कि वो चीजें हमारे बारे में क्या सोचती हैं हमें यह भी पता है। आप सपोज देखा आपने, human beings are hunters, poachers भी होते हैं, तो वो छुप करके शिकार कर लेते हैं, पता चल जाता है कि कहां पर क्या है। आप देखते हैं डिस्कवरी में दिखाते हैं, हमारी कंट्री में तो ये सब बैन है क्यों, because we have to preserve the nature, actually conserve, वरना फिर दिक्कत हो जाएगी आगे की जनरेशंस के लिए। तो हमें तो प्लांट्स और एनिमल्स सबको सेविंग में लगना है। बट आप डिस्कवरी में देखते हैं कि जो ह्यूमन बीइंग है, they are dominating on all living beings. Same is the case of chimpanzee. तो हमें यह पता होता है कि अगर हम ये करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, अगर हम इसके साथ ऐसा करेंगे तो ये ऐसा करेगा। That is self consciousness. दूसरे हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं हमें यह भी मालूम, that is self consciousness. Got it? और उसके बाद में आते हैं फिफ्थ, फिफ्थ कैरेक्टर, ठीक है। Let us move it up. The last character of living being, that is बच्चों cellular organisation, the most easiest one, cellular organisation. Every living being, समझ लीजिए बच्चों बात को, लिविंग बीइंग लिविंग बीइंग तभी कहलाएगा, लिविंग बीइंग को लिविंग बीइंग तभी कहेंगे जब उसकी बॉडी में कम से कम एक सेल हो, उससे छोटी कोई चीज ना हो। अगर सेल नहीं है तो लिविंग नहीं है। Cell is the basic unit of life. Ninth class में भी हमारे बच्चे पढ़ करके आते हैं, cell is the basic unit of life, हाँ या ना? तो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होना बहुत जरूरी है। What does it mean, फिर से बता दूं मैं, A living organism is called living organism when it has, should have, must have, should, must have cell. Cell होना चाहिए। अगर उसके पास सेल नहीं है तो वो लिविंग नहीं है। तो देखिए दो सी हमारे पास आज आ गए बच्चों, एक सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, एक कॉन्शियसनेस, और एक एम पिछली क्लास में आया था, that was metabolism. इसीलिए मैंने आपसे बोला था पिछली क्लास में सी स्क्वायर एम, दो सी यहां पर हैं और एम है। What is M? ये एम यहां पर आ गया, कॉन्शियसनेस, ठीक है ना, consciousness, cellular organisation, cellular organisation and metabolism. ये तीन बच्चों, ये तीन अगर कैरेक्टर हैं तो लिविंग बीइंग है, एक से नहीं। आपने बोला ये है, ये नहीं है तो नहीं होगा, ये है, ये नहीं हो रहा, इसका मतलब सेल डेड हो गई तो लिविंग नहीं है, अगर मेटाबॉलिज्म नहीं होगा तो डेड हो गई, ठीक, या कॉन्शियसनेस नहीं है इसका मतलब डेड हो गई। तो तीनों का होना जरूरी है, इसीलिए इन तीनों को मिला करके हम बोलते हैं बच्चों डिफाइनिंग फीचर। डिफाइन करने के लिए ये तीनों आपको देखने होंगे, these are called defining features. एक नहीं, एक से ज्यादा है इसलिए एस लगाया हुआ है, defining features of living organism, ठीक। तो हमने टोटल पांच पढ़े, ग्रोथ को कहीं नहीं रखा है, ना वो डिफाइनिंग फीचर में है ना वो एक्सक्लूसिव फीचर में है। एक्सक्लूसिव फीचर is reproduction और डिफाइनिंग फीचर में C square M, consciousness is one of them, cellular organisation is the other and metabolism is the last one. एक चीज और बुक ने हमारी बताई है कि अगर हम कोई रिएक्शन टेस्ट ट्यूब में करते हैं, जैसे हमारे माउथ में स्टार्च डाइजेस्ट हो जाती है सलाइवरी अमाइलेज से, ये हम टेंथ में भी पढ़ते हैं, तो अगर हम सलाइवा टेस्ट ट्यूब में डालें और स्टार्च डालें तो वहां पर डाइजेशन ऑफ कोर्स होगा स्टार्च का, ठीक है ना। तो उसको हम मेटाबॉलिज्म नहीं बोलेंगे सेल के अंदर, बल्कि उसको मेटाबॉलिक रिएक्शन बोलेंगे। ये एनसीईआरटी ने क्लियर किया है कि वो लिविंग फिनोमेना लैब में जो आप देख रहे हैं that is a metabolic reaction occurring in vitro. Word आ गया आज के लिए इन विट्रो, ये लैटिन में है, in dash vitro, vitro means lab, in artificial conditions laboratory.
that is called in vitro. और अगर नेचुरल कंडीशन में होगा तो वो भी वर्ड हम साथ साथ सीख लेते हैं बच्चों, दैट इज इन वीवो। देख रहे हैं, vivo means natural condition, under natural conditions और इन नेचर। तो जो काम नेचर में हो रहा है वो कहलाएगा इन वीवो, और जो काम बच्चों लैब में हो रहा है that is called in vitro. ठीक है, तो these were all the characters of living being. बच्चों को कोई भी डाउट हो, अगर आप इस क्लास को देखें और आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, आप मुझे डायरेक्ट व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। This is my WhatsApp number nine eight nine seven double two four five two three. ठीक है बच्चों, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पर डाउट्स पूछ सकते हैं, क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, और कोई भी प्रॉब्लम अगर कैरेक्टर्स ऑफ लिविंग बीइंग को समझने में आई हो तो वो आप पूछ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्लास जो होगी हमारी वो इस चैप्टर का जो सेकंड पार्ट मैंने आपको बताया था दैट इज सिस्टमैटिक्स, वहां से शुरू करेंगे। ठीक है, and do subscribe my channel, share it, like it, comment करिए और अपने दोस्तों को भी बताइए कि हम लोग एक ऐसा प्लेटफॉर्म बच्चों के लिए लेकर के आए हैं जहां पर learning, learning will be fun, right? So goodbye for now, thank you so much.